समरूपता के पार्ट में हम पढ़ चुके हैं कि दो आकरितियां यदि रूप वो आकार में समान होती हैं तो उन्हें हम समरूप आकरितियां कहते हैं जैसे ये दो भवनों के चित्र एवं ये दो फोटोग्राफ जो एक ही नेगेटिव से बने हैं रेखा खंडों से बनी बंद आकरितियों या बहुभूजों के समरूप होने के भी कुछ शर्ते हम पढ़ चुके हैं दो आकरितियां समरूप होती हैं यदि उनमें संगत भुजाओं में समान अनुपात हो तथा संगत कोण बराबर हो जैसे ये दो वर्ग समरूप आकरितियां हैं क्यूंकि इनके संगत कोण बराबर हैं तथा इनकी संगत भुजाएं समान उपाती हैं अब इन दो आयतों को देखिए इनके संगत कौन तो बराबर हैं परंतु चोड़ाई में अनुपात एक अनुपात दो है और लंबाई में अनुपात एक अनुपात तीन है अर्थात संगत भुजाएं समानुपाती नहीं है इसलिए ये दो आयत समरूप आकरेतियां नहीं है इसके संगत भुजायन तो समानुपाती है उनमानुपात एक अनुपात दो है परन्तु इनके संगत कोण बराबर नहीं है इसलिए यह दो आकरेतियां भी समरूप आकरेतियां नहीं है अब आएए दो त्रिभुजों के समरूपता पर विचार करें क्या दो त्रिभुजों के समरूप होने के लिए भी दोनों शर्टों का पूरा होना आवश्यक है आईए देखें यह दो त्रिभुज है क्या इनके समरूप होने के लिए यह आवश्यक है कि इनके संगत कौन भी बराबर हो और इनकी संकत भुजाओं में समान अनुपाथ हो यह एक त्रिभुज A, B, C है आए एक और त्रिभुज P, Q, R की रचना करें जिसमें कोण P, कोण A के बराबर होगा कोण B, कोण Q के बराबर होगा तथा कोण R, कोण C के बराबर होगा एक लंबी सी रेखा लेते हैं और उस पर एक बिंदू P लेते हैं इस पर हम एक कोण बनाएंगे जो की कोण A के बराबर होगा प्रकार से हम कोण A को नाप करके उसी के बराबर नाप का कोण P पर बनाते हैं दुबारा से कोण A को नापते हैं हम और उतनी ही दूरी का चाप हम इस बिंदू से लगाते हैं यह बन गया हमारा कोण P अब इस रेखा पर एक बिंदू Q लेते हैं और इस पर हम कोण बनाएंगे जो की कोण B के बराबर होगा पहले वाले त्रिभुज में हम कोण B के बराबर चाप लेते हैं और उतने ही नाप का चाप यहां पर भी Q पर भी लेंगे इस बिंदू से हम देखते हैं और इतने ही बड़ा चाप यहां से हम लगाते हैं दोनों रेखाएं जहां एक दूसरे को काटती हैं वह बिंदू R बना आप देख सकते हैं कि कोण A कोण B के बराबर है तथा कोण B बिल्कुल उसी नाप का कोण Q के बराबर है क्या आप बता सकते हैं कि कोण C और कोण R में क्या संबन्द है जी हां वे भी एक बराबर होंगी आप देख रहे हैं कोण C भी कोण R के बराबर है अब आएए इस छोटे वाले त्रिभूज को बड़े त्रिभूज के उपर इस प्रकार रखें कि छोटे त्रिभूज की सभी भूजाएं बड़े त्रिभूज की सभी भूजाओं के समांतर हो आप देख रहे हैं कि A, B और P, Q समांतर है A, C और P, R समांतर है B, C तथा Q, R समांतर है यानि ये दो त्रिभूज समरूप आकरितियां जैसी लग रही हैं आएए अब इनके भूजाओं के माप को जाज कर देखते हैं कि क्या संगत भूजाएं भी समानुपाती हैं त्रिभूज A, B, C में भूजा A, C जितना हमने ये नाप लिया और इसे हम अब देखते हैं पी आर पर रख करके जी हाँ भूजा पी आर भूजा A, C के दुगना है इसी तरह से भूजा A, B नापते हैं और पी क्यू पर रखते हैं आप देख रहे हैं कि भूजा P, Q भी भूजा A, B के दुगनी है इसी तरह से भूजा B, C को नाप कर देखते हैं इसे अब भूजा Q, R पर रख कर देखते हैं जी हाँ, हम देख रहे हैं कि भूजा B, C के दुगना भूजा Q, R है यानि संगत भूजाएं समान अनुपात में हैं इस प्रकार से दोनों त्रिभूज समरूप आकरितियां कहलाएंगी ध्यान दीजे कि हमने पहले आत्रिभूज A, B, C जो बनाया था दूसरा आत्रिभूज P, Q, R की रचना इस प्रकार से किया कि सिरफ P, Q, R की सभी कोण A, B, C के सभी कोणों के बराबर थे लेकिन हमने देखा कि उनकी संगत भूजाएं अपने आप समानुपाती हो गई यानि कोणों के एक शर्थ पूरी होने पर भूजाओं के समानुपात होने की दूसरी शर्थ अपने आप पूरी हो जाती है किसी भी प्रकार के त्रिभुजों को लेकर हम इस प्रक्रिया को दोराएंगे तो हम पाएंगे कि यदि दो त्रिभुजों के संगत कोण बराबर हों तो उनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में होती हैं तथा त्रिभुज समरूप होते हैं त्रिभूजों के इस गुण को हम कोण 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 प्रमय का नाम देते हैं और इस प्रमय को कहते हैं कोण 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 समरूपता प्रमय आपने ध्यान दिया होगा कि इस प्रमय को हमने अभी रचना द्वारा जांच किया लेकिन इसे हम तर्क द्वारा भी सिध कर सकते हैं परंत परिक्षा की द्रिष्टी से सिरफ जाज कर लेना ही परियाप्थ है अब इन दो त्रिभूजों को देखिए त्रिभूज A, B, C तथा त्रिभूज P, Q, R में कोण B तथा कोण Q बराबर है कोण C तथा कोण R भी बराबर है क्या आप बता सकते हैं कि कोण A तथा कोण P बराबर होंगे या नहीं जी हाँ, हम जानते हैं कि किसी भी तरिभूज में तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है इस प्रकार कोण A बराबर कोण P कितने डिग्री का होगा 180 डिग्री घटा 110 डिग्री जमा 30 डिग्री यानि कोण A तथा कोण P दोनों ही 40 डिग्री के होंगे यानि इन दोनों तरिभूजों में तीनों कोण बराबर होगे और हमने अभी देखा कि यदि किसी तरिभूज में तीनों कोण, संगत कोण बराबर है तो उनकी संगत भुजाएं भी समानुपाती होती है यानि इस द्रिष्टी से त्रिभूज A, B, C तथा त्रिभूज P, Q, R समरुप त्रिभूज कहलाएंगे इस प्रकार हमने देखा कि यदि दो त्रिभूजों में संगत कोण बराबर हैं तो संगत भुजाएं अपने आप समानुपाती हो जाती हैं आइए अब देखें कि यदि दो त्रिभूजों में संगत भुजाएं समानुपाती हैं तो क्या उनके संगत कोण भी बराबर होंगे? यहाँ एक त्रिभूज A, B, C है आइए एक और त्रिभूज P, Q, R की रचना करें जिसमें P, Q, A, B के दुगनी होगी Q, R, B, C के दुगनी होगी तथा P, R, A, C के दुगनी होगी हम एक रेखा P, Q लेते हैं उस पर एक बिंदी P लेते हैं अब हम P, Q, A, B के दुगना बनाएंगे A, B को नाप लेते हैं और इसके दुगने माप का P, Q बनाते हैं इस पर हमें बिंदू Q पराप्त हुआ और ये P, Q, A, B के दुगना है अब हमें Q, R बनाना है जो B, C के दुगना होगा B, C 8 cm है यानि Q, R 16 cm का बनाएंगे और Q, R से एक चाप लगाते हैं 16 cm लंबाई का अब P, R बनाना है जो A, C के दुगना होगा A, C को नाप लेते हैं A, C बराबर 6 cm है यानि P, R 12 cm का होगा कमपास को 12 cm खोल करके P से चाप लगाएंगे ये बिंदू R प्राप्त हुआ हमें बिंदू R को बिंदू P से जोडते हैं इधर बिंदू R को बिंदू Q से जोड़ेंगे ये त्रिभूज प्राप्त हुआ P, Q, R जिसकी संगत भुजाएं त्रिभूज A, B, C के संगत भुजाओं के समानुपाती हैं आईए देखें कि क्या इनके संगत कोन बराबर होंगे त्रिभूज A, B, C को हम त्रिभूज B, Q, R पर इस प्रकार रखते हैं हम देखते हैं कि कोन A, कोन P को पुरी तरह ढख रहा है यानि हम लिख सकते हैं कोन A तथा कोन P बराबर है इसी प्रकार त्रिभूज A, B, C को हम त्रिभूज B, Q, R पर रखते हैं इस प्रकार से तो हम देखते हैं कि कोन B, कोन Q को पुरी तरह से ढख रहा है यानि कोन B बराबर कोन Q है अब इस त्रिभूज को त्रिभूज A, B, C को इधर रखते हैं तो हम देखते हैं कि कोन C जो है, कोन R को पूरी तरह से ढख रहा है यानि कोन C बराबर कोन R है अर्थाथ हमने देखा कि जब हमने दोनों त्रिभूजों के संगत भूजाएं समानुपाती बनाई तो उनके संगत कोन अपने आप बराबर हो गए इस परकार हमने देखा कि यदी दो त्रिभुजों में संगत भुजाएं यदि समानुपाती होती हैं तो संगत कोर्ण भी बराबर होते हैं अतहः त्रिभुज A, B, C समरूप है त्रिभुज P, Q, R के इस प्रक्रिया को हम किसी भी त्रिभुज के साथ दोराएं तो हम पाएंगे यदि दो त्रिभूजों की भुजाएं समानु पाती हों तो त्रिभूज समरूप होते हैं त्रिभूजों के इस गुण को हम भुजा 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 समरूपता प्रमे का नाम देते हैं आईए अब त्रिभूजों के समरूपता के एक और स्थिति के जाच करें यह एक त्रिभूज A, B, C है आईए एक त्रिभूज P, Q, R की रचना करें जिसमें कोण P, कोण A के बराबर हो कोण भुजा P, R, A, C के दुगनी हो और भुजा P, Q, A, B के दुगनी हो इसके लिए हम एक किरन बनाते हैं बिंदू P है यह आईए P पर एक कोण बनाए जो कोण A के बराबर हो इस प्रकार हमें कोण P प्राप्त हुआ जो कोण A के बराबर है अब भुजा P, Q बनाते हैं जो A, B के दुगनी होगी यह बिंदू Q प्राप्त हुआ और P, Q, A, B के दुगनी है इसी तरह भुजा P, Q बनाएंगे जो A, C के दुगनी होगी हमें बिंदू R प्राप्त हुआ P, R जो A, C के दुगनी है अब हम Q तथा R को जोड़ेंगे इस तरह से इस प्रकार हमें प्राप्त हुआ त्रिभूज P, Q, R जिसमें कोण P, कोण A के बराबर है भुजा P, Q, A, B के दुगनी है तथा भुजा A, C P, R के आधिया या भुजा P, R, A, C के दुगनी है आईए त्रिभूज P, Q, R के बाकी कोण एवं भुजाओं के माप को जाचे हम देखते हैं कि कोण C, कोण R को पुरी तरह से धक रही है यानि कोण C, कोण R के बराबर है इसी तरह से कोण B, कोण Q को पुरी तरह से धक रही है यानि कोण B, कोण Q के बराबर है अब भुजा Q, R को देखते हैं भुजा Q, R आप देख सकते हैं भुजा Q, R A, C के, B, C के दुगनी है इसको नाप कर भी देख सकते हैं या भुजा B, C है आप देखिए कि ये बिल्कुल B, C के दुगनी है यानि हम कह सकते हैं कि तरिभुज A, B, C समरूप है तरिभुज P, Q, R के क्यूंकि संगत कोण सारे बराबर हुए एवं संगत भुजाएं सारी समान उपाती है इस प्रक्रिया को हम किसी भी तरिभुज के साथ दोहराएंगे तो हम पाएंगे यदि दो तरिभुजों में एक तरिभुज का कोण दूसरे तरिभुज के एक कोण के बराबर हो और इन कोणों को बनाने वाली भुजाएं समान उपाती हो तो तरिभुज समरूप होते है तरिभुजों के इस गुण को हम भुजा कोण भुजा समरूपता प्रमे का नाम देते है अब हम समरूप तरिभुजों पर एक महत्वपूर्ण प्रमे सिद करेंगे प्रमे है सिद कीजिए कि समरूप तरिभुजों के शेत्रफलों का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के समान होता है दिया है दो समरूप्त्रिभुज ABC तथा PQR सिद करना है ABC कशेत्रफल बटा PQR कशेत्रफल बराबर भुजा AB का वर्ग बटा भुजा PQ का वर्ग बराबर भुजा BC का वर्ग बटा भुजा QR का वर्ग बराबर भुजा AC का वर्ग बटा भुजा PR का वर्ग रचना करते हैं हम A से लंब गिराते हैं BC पर AD लंब बना इसी तरह से PS लंब बनाते हैं भुजा QR पर क्यूंकि त्रिभुज A, B, C तथा P, Q, R समरूप है इसलिए इनकी संगत भुजाएं समानुपाती होंगी अर्थाथ A, B बटा P, Q बराबर होगा B, C बटा Q, R के अब त्रिभुज A, B, D तथा त्रिभुज P, Q, S को देखे इसमें कोण B, कोण Q के बराबर है क्या बता सकते हैं क्यों जी हाँ क्यूंकि त्रिभुज A, B, C त्रिभुज P, Q, R के समरूप है दूसरा कोण A, D, B बराबर है कोण P, S, Q के अर्थाथ कोण कोण समरूपता प्रमय के आधार पर हम कह सकते हैं कि त्रिभुज A, B, D समरूप होगा त्रिभुज P, Q, S के अर्थाथ इन दो त्रिभुजों के संगत भुजाएं भी समानुपाती होगी यानि A, B बटा P, Q बराबर होगा A, D बटा P, S के आएए हम इन्हें लिख लेते हैं एक कागस पर रचना करते हैं A, D लंब बनाते हैं B, C पर तथा P, S लंब बनाते हैं Q, R पर उपत्ती में क्यूंकि त्रिभुज A, B, C समरूप है त्रिभुज P, Q, R के इसलिए संगत भुजाएं समानुपाती होगी यानि A, B B बटा P, Q बराबर होगा B, C बटा Q, R के हमने लिखा A, B बटा P, Q बराबर होगा B, C बटा Q, R के अब त्रिभुज A, B, D तथा त्रिभुज P, Q, S में हम जानते हैं कि कोण B, कोण Q के बराबर है क्योंकि त्रिभुज A, B, C त्रिभुज P, Q, R के समरूप है और कोण A, D, B बराबर होगा कोण P, S, Q के दोनो 90 डिग्री के है और थात कोण कोण समरूपता प्रमय के आधार पर हम कह सकते हैं त्रिभुज A, B, D समरूप होगा त्रिभुज P, Q, S के यदि दो त्रिभुज समरूप है तो उनकी संगत भुजाएं भी समानुपाती होगी यानि A, B बटा P, Q बराबर होगा A, D बटा P, S के इस प्रकार परिणाम एक और दो से हम प्रात करते हैं B, C बटा Q, R बराबर A, D बटा P, S क्योंकि ये दोनों ही बराबर है A, B बटा P, Q हम लिख सकते हैं B, C बटा Q, R बराबर A, D बटा P, S एक बार फिर हम इस आकरिती को देखेंगे आकरिती A, B, C थथा P, Q, R में शेत्रफल त्रिभूज A, B, C का बनेगा एक बटा दो गुणा B, C गुणा A, D एवं P, Q, R का शेत्रफल बनेगा बराबर एक बटा दो गुणा Q, R गुणा P, S इस प्रकार शेत्रफल त्रिभूज A, B, C बटा शेत्रफल त्रिभूज P, Q, R बराबर अब त्रिभूज A, B, C का शेत्रफल है एक बटा दो गुणा B, C गुणा A, D बटा त्रिभूज P, Q, R का शेत्रफल है एक बटा दो गुणा Q, R गुणा P, S परन्तु अभी हमने सिद्ध किया कि B, C बटा Q, R बराबर है A, D बटा P, S के तो हम इस A, D बटा P, S को B, C बटा Q, R लिख सकते हैं अर्थाथ यह बना B, C बटा Q, R गुणा एक बार फिर B, C बटा Q, R अर्थाथ यह बना B, C का वर्ग बटा Q, R का वर्ग इसी तरह से हम सिद्ध कर सकते हैं कि त्रिभुज A, B, C का शेत्रफल बटा त्रिभुज P, Q, R का शेत्रफल बराबर होगा भुजा A, B का वर्ग बटा भुजा P, Q का वर्ग और यह भी बराबर होगा भुजा A, C का वर्ग बटा भुजा P, R का वर्ग इस प्रकार आज हमने त्रिभुजों की समरूपता के तीन प्रमयों को सत्यापित किया अब आपके लिए एक सरल समस्या यदि एक त्रिभुज की तीनों भुजाओं को तिगुना कर दिया जाए तो उसका शेत्रफल कितने गुना हो जाएगा